अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Zulfasjaha. ठंडी इतनी बढ़ चुकी है कि दाल चावल या तो कुछ भी खाने का मन नहीं करता है। ऐसा कुछ हो जाए जो इंस्टेंट हो, जल्दी बन जाए और उसको गर्मा गर्म खाया जाए। तो मैगी फ्राई जो हमारा देसी स्टाइल है उससे बेहतरीन क्या हो सकता है। इसीलिए सबसे पहले गैस ऑन कर लिया, पैन भी रख लिया। गर्म होने के बाद ज़रा सा तेल और साथ में एक क्यूब बटर मिलाया। गर्म होने के बाद एक एक चॉप्ड ऑनियन और चॉप्ड हरी मिर्च मिला के इसको अच्छे से थोड़ी देर सौटे कर लिया। करने के बाद फाइनली डाइस्ड मैंने एक एक शिमला मिर्च और गाजर डाल के इसको अच्छे से फ्राई कर लिया। फ्राई करने के बाद इसमें पिंच ऑफ सॉल्ट डाला, क्योंकि मैगी मसाला डालेंगे तो उसमें तो सॉल्ट होगा ही। इस सब्जी के हिसाब से मैंने थोड़ा नमक डाला और उसके बाद सारा मैगी जितना मैंने लिया था उसका जो पैकेट्स होता है मैगी मसाला का पैकेट्स, वो डाल के इसको अच्छे से थोड़ी देर भून लिया। भूनने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा पनीर भी मिला दिया इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए। उसके बाद और थोड़ी देर भूना। भूनने के बाद मैंने प्याज के पत्ते डाले, जो हरे हरे प्याज के पत्ते। उसके बाद बॉईल किया हुआ मैगी डाल के बस इसको मिक्सअप कर दिया। बढ़िया से ऊपर नीचे आगे पीछे एकदम जितना भी इसको मिक्स करना है अच्छे से मिक्स कर लिया, टॉस भी कर लिया। करने के बाद ये रेडी। और ये बस आपको अगर पसंद है तो आप इसमें धनिया पत्ता डालें और अगर नहीं पसंद है तो मत डालें और जस्ट इसको प्लेटिंग कर दीजिए। मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल के इसको सर्व किया और ये था हमारा दोपहर का खाना। इतना सर्दी में मज़ेदार यमी desi style Maggi fry. तो फ्रेंड्स, आप लोग भी अगर मेरी तरह बोर हो चुके हैं, मतलब ठंडा में चावल खाने का बिल्कुल भी मन नहीं है, रोटी पकाने का मन नहीं है, तो इस तरीके से आप मैगी बनाएं, देसी स्टाइल मैगी बनाएं, मैगी फ्राई करें और जस्ट इसका मज़ा लें। और आप चाहे तो इसमें और आपके पसंद का जितना भी सब्जियां हो, ब्रोकली हो, कैबेज हो, कॉलीफ्लावर हो, कुछ भी डालें, इसको और मज़ेदार बनाएं और टेस्टी बना के इसको सर्व करें, मज़ा लें। और सर्दी में थोड़ा सा काम भी कम करें, अपने आप को आराम भी दें और अपना खूब सारा ख्याल रखें और साथ में मेरे अगले वीडियो का इंतज़ार करें।